हेलो दोस्तों, very good afternoon to all of you. StudyIQ IAS Hindi पे आप सबका स्वागत है और आज की चर्चा हम करने वाले हैं बेस्ट बुक लिस्ट की। ठीक है, आप जब आईएएस की तैयारी करना शुरू करते हो तो आपके सामने काफ़ी सारे प्रश्न होते हैं, विशेष तौर पर पुस्तकों के संदर्भ में कि हम शुरुआत कहाँ से करें, हमें किस टॉपिक से रिलेटेड कौन सी बुक पढ़ने की ज़रूरत है और क्या हमें पूरी बुक पढ़ने की ज़रूरत है या फिर हम टॉपिक वाइज उस बुक को कंप्लीट कर सकते हैं। इन सारी बातों को हम आज की परिचर्चा में शुरू करेंगे। तो हम परिचर्चा शुरू करें उससे पहले आप मुझे एक बार फटाफट बता दीजिए, क्या आप लोग मुझे सुन पा रहे हैं, बताइए। और आप लोगों के कुछ क्वेश्चंस होंगे उनको भी हम डिस्कस कर लेंगे इस क्लास में। ठीक है, ठीक है, आवाज़ तक तो आ रही है मेरे तक, एक मिनट, आवाज़ आ रही है? दिव्यांश, रोशन, रविंद्र, अज्जू, काजल, बताइए भाई फटाफट। पदम, आ रही है? ठीक है, बहुत बढ़िया। तो दोस्तों सबसे पहले तो मैं आप लोगों को बता दूं कि जो 2024 को लेके डेडिकेटेड हैं ऐसे स्टूडेंट के लिए प्रीलिम्स टू Interview बैच शुरू होने जा रहा है। बेसिकली 22 जुलाई से नया बैच शुरू होने जा रहा है। यदि आप एडमिशन लेना चाहते हैं और अभी तक एडमिशन नहीं लिया है तो StudyIQ की ऐप या वेबसाइट पर जाके आप जुड़ सकते हैं इस बैच से। याद रखिएगा, एडमिशन लेने से पहले आपको कोड यूज करना है L D L I V E L D live का। इस एल डी लाइव कोड के साथ आपको ये complete prelims to interview batch यानी पीटी, मेंस, Interview तीनों की तैयारी, मतलब हर एक लेवल की तैयारी आप हमारी टीम के साथ जुड़ के करेंगे। मात्र उनतीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे में ये बैच आपको मिल जाएगा। दो साल की वैलिडिटी होती है, दो साल आप कितनी भी बार क्लासेस को देख सकते हैं, सुन सकते हैं। ठीक है, ध्यान रखिएगा। पीडीएफ आपको टेलीग्राम फॉलो करना है Lalita Dahiya अकेडमी, इसके साथ ही आप मेरे फेसबुक पेज और मेरे इंस्टाग्राम पे भी मुझे फॉलो करते कर सकते हैं। चलिए बात करते हैं UPSC की, ठीक है, और विशेष तौर पे हम बुक लिस्ट की बात कर रहे हैं। तो एक बात तो तय है, इतना तो आप लोगों को पता ही होगा कि UPSC भाई जिस तरीके से आप कॉलेज में पढ़ते हैं या फिर अलग अलग स्कूल्स में पढ़ते हैं तो आपकी एक बुक होती है, जैसे NCERT है, आप कॉलेज में पढ़ते हो तो आपके कॉलेज की अपनी बुक्स होती होंगी, है ना। यानी जो भी क्वेश्चंस आएंगे, जो भी आपसे परीक्षा में पूछा जाएगा वो उन्हीं बुक्स के दायरे के अंदर से पूछा जाएगा। ठीक है, एक सीधा सा सिद्धांत होता है स्कूल का, कॉलेज का, या आप जो जो डिग्री लेते हैं उसका। लेकिन UPSC का ऐसा कोई फिक्स एरिया नहीं है। UPSC ने अपनी कोई सिलेबस नहीं की, जो बुक्स हैं वो नहीं दी है कि भाई इन्हीं बुक्स में से पढ़ लो और आ जाएगा, है ना। अगर काश ऐसा होता तो कितना आसान होता UPSC. तो ध्यान रखिएगा, इसलिए हमें जो किताबें हैं उनके चयन में खासा ख्याल रखना पड़ता है। ठीक है, ध्यान रखना, पहला पॉइंट तो यही है। दूसरी बात, अब किताबों के चयन का खासा ख्याल कब रखेंगे हम?
तो UPSC हमें एक सिलेबस देता है IAS बनने के लिए। सबसे बड़ा आधार यही सिलेबस तय करता है, जिसके माध्यम से हमें पता लगता है कि क्या पूछा जाएगा एग्जाम में, क्या नहीं पूछा जाएगा, हमें क्या पढ़ना है, क्या छोड़ना है, हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से कौन-कौन से मुद्दे इंपॉर्टेंट हैं, कौन से मुद्दे हम हल्के से पढ़ के निकल सकते हैं। तो ये सारा ज्ञान आपको कहाँ से होगा? मैं स्टेप वाइज स्टेप चलूंगी, ध्यान रखिएगा। इसके लिए आपको सबसे पहले अपने सिलेबस पे ध्यान रखिएगा, सिलेबस पे ध्यान देना होगा। सिलेबस आपको first paper, second paper, third paper, fourth paper, इसके साथ आप ऑप्शनल की बात किसी और दिन करेंगे, अभी मैं केवल जीएस की बात कर रही हूं। जीएस के चारों पेपर के सिलेबस को दो चीजें करनी पड़ेंगी, पढ़ना पड़ेगा और पढ़ने से ज्यादा आपको सिलेबस समझना पड़ेगा, ठीक है, ध्यान रखना। अब आप कहोगे मैम सिलेबस समझे कहाँ से, तो StudyIQ IAS Hindi पे ही आपको सिलेबस की एक प्लेलिस्ट मिल जाएगी जिसमें मैंने खुद सिलेबस कराया है। जीएस पेपर 1, 2, 3, ये तीन पेपर्स के सिलेबस को मैंने डिकोड किया है, बहुत डिटेल से समझाया है। आप वहां जाके इस सिलेबस को अच्छे से सुन सकते हैं, समझ सकते हैं। बची फोर्थ पेपर की, तो फोर्थ पेपर की, अ, मोस्ट प्रोबेबली इस संडे को हम फोर्थ पेपर का सिलेबस समझ लेंगे। इससे क्या होता है ना, ध्यान रखना, किताबें चयन करने से पहले आपको अपने सिलेबस का ज्ञान होना चाहिए। जब तक आपको आपके सिलेबस का ज्ञान ही नहीं होगा, आपको मुद्दे ही नहीं पता होंगे, आपको टॉपिक्स ही नहीं पता होंगे, तो मान लीजिए आप कोई, अ, ऑथेंटिक बुक भी उठा लीजिए, फॉर एग्जाम्पल आपने NCERT उठा ली, ठीक है। अब NCERT में भी क्या चीजें ज्यादा महत्वपूर्ण है वो आप कैसे निर्धारित करोगे? सिलेबस के माध्यम से ही निर्धारित करोगे। तो पहला काम है आप लोगों का सिलेबस को पढ़ना, सिलेबस को समझना। और दूसरा इंपॉर्टेंट काम है किताबों का चयन करने से पहले जो दूसरा इंपॉर्टेंट काम है वो करना है आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, PYQs। अब ये PYQs आप पीटी के भी लीजिएगा और मेंस के भी, ध्यान रखिएगा। इन PYQs के माध्यम से ही आपको इस बात का पता लगता है, आप इस बात को समझने में सक्षम हो पाते हैं कि आखिर UPSC का एरिया क्या है, वो पीटी में कहां से क्वेश्चन पूछ रहा है, अच्छा पॉलिटी से कितने क्वेश्चन आ रहे हैं, किस किस सेगमेंट से आ रहे हैं, किस लेवल के आ रहे हैं, हिस्ट्री में कहां से क्वेश्चन आ रहे हैं। जैसे आप देखोगे पिछले 4-5 सालों से हिस्ट्री में एंशिएंट और मेडाइवल का जो रेशियो है वो थोड़ा बड़ा है। पहले क्या होता था, स्टूडेंट केवल मॉडर्न हिस्ट्री को यदि पढ़ के जाते थे, मैं स्पेशली पीटी की बात कर रही हूँ, पढ़ के जाते थे तो उनको लगता था कि ठीक है 2-4 क्वेश्चन एंशिएंट वगैरह से आएंगे, काहे पढ़ना है, हम जो है मॉडर्न हिस्ट्री वाले क्वेश्चन ही कर देंगे और हमारा पीटी हो जाएगा, और हो भी जाता था क्योंकि एंशिएंट मेडाइवल का जो रेशियो था वो तुलनात्मक तौर पे कम था, लेकिन वर्तमान में रेशियो बढ़ रहा है। तो ये कहाँ से पता लगेगा? अब रेशियो बढ़ रहा है तो आपको बुक्स भी फॉलो करनी पड़ेंगी, आपको एंशिएंट को भी पढ़ना पड़ेगा, आपको मेडाइवल को भी पढ़ना पड़ेगा। तो ये कहाँ से पता लगा कि भाई पढ़ना है, ये समय की जरूरत है, ये UPSC का ट्रेंड बदला है तो हमें अब अपनी बुक लिस्ट में भी संशोधन करना पड़ेगा। ये आपको पीवाईक्यू से पता लगा। बात समझ में आई बच्चे? तो ये दो चीजें बुक लिस्ट बनाने से पहले ये दो चीजें आपको करनी पड़ेंगी, आपको सिलेबस समझना पड़ेगा प्लस आपको पीवाईक्यूज को देखना पड़ेगा। ठीक है, very good afternoon to all of you. ये दो चीजें करके अब हमें जो तीसरा काम करना है वो है, अब हम आते हैं बुक्स पे। सबसे पहले हम तीन लेवल पे काम करेंगे। एक बेसिक बुक्स की बात करेंगे, एक एडवांस बुक की बात करेंगे और एक हम जो एड ऑन करेंगे मटेरियल जो बाद में हम अपने जो भी हमने नोट्स वगैरह प्रिपेयर प्रिपेयर किए हैं उसमें एड ऑन मटेरियल हम क्या क्या ऐड कर सकते हैं, एक्स्ट्रा चीज़ें जिससे हमारी रैंक अच्छी आ सके। तो यदि हम बेसिक लेवल की बात करें, ठीक है, तो एक एक मुद्दा उठाएंगे। सबसे पहले हमें शुरुआत करनी है एनसीईआरटी से। देखो कई बच्चे एनसीईआरटी की क्लासेस, एनसीईआरटीज को बहुत हल्के में ले लेते हैं। मतलब ये मैं ऑनेस्टली बता रही हूँ, उन स्टूडेंट्स को लगता है कि यार हमारा कोई लेवल थोड़ी ना है, हम एनसीईआरटी पढ़ेंगे, हम आईएएस की तैयारी करने वाले बच्चे हैं, हम एनसीईआरटी पढ़ेंगे कि एडवांस बुक पढ़ेंगे। तो ध्यान रखना, हमें एक डेवलपमेंट प्रोसेस समझना होता है हर एक सब्जेक्ट का। जब तक आप विकास क्रम नहीं समझोगे ना, आप एडवांस लेवल में ऐसे गोल गोल घूमते रहोगे, चीजें समझ में नहीं आएंगी। और UPSC एक ऐसा गेम है जहां पे आप समझ के बिना क्लियर नहीं कर सकते हो। आप रट के इतने पहाड़ जैसे सिलेबस के पॉइंट्स को रटना इम्पॉसिबल है जब तक आप समझ ना पाओ। समझ के तो रटना बहुत आसान हो जाता है, अगर हमने कंसेप्ट समझ लिया है तो फिर हम आगे उसको प्रोसेस बढ़ा सकते हैं, लेकिन बिना समझे तो कुछ पॉसिबल है ही नहीं। आइए एक एक करके बात कर लेते हैं। सबसे पहले मैं एनसीईआरटी बेसिक लेवल की बात कर रही हूँ, मैं बात कर रही हूँ पॉलिटी की। पॉलिटी में सिक्स से लेके ट्वेल्थ तक काफी कुछ सीखने को मिलेगा आपको। आप छठी से लेके बारहवीं तक की एनसीईआरटी बिल्कुल पढ़िए, लेकिन अगर कई बच्चों को लगता है कि मैम छठी से लेके बारहवीं तक का समय नहीं है हमारे पास, है ना, मान लो जिसको 2024-25 में देना है और उसको लग रहा है कि मैं, मे, मेरी समझ ठीक ठाक है पॉलिटी में, मुझे छठी से लेके बारहवीं तक की सारी एनसीईआरटीज पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, तो ऐसे स्टूडेंट्स को मैं ये कहना चाहूँगी कि कम से कम आपको इलेवेंथ की दोनों एनसीईआरटीज, ठीक है, ध्यान रखिएगा इलेवेंथ की दोनों एनसीईआरटीज। अब कई बच्चों को ये भी लगता है कि मैम नई वाली पढ़ लें कि पुरानी वाली पढ़ लें, तो नई वाली पढ़ लीजिए, इसमें कोई संशय ही मत रखिए, है ना। अब ये मत कर देना कि हम तो पुरानी वाली भी पढ़ेंगे नई वाली भी पढ़ेंगे, तो न्यू एनसीईआरटी आप इलेवेंथ की दोनों एनसीईआरटी, ट्वेल्थ की दोनों एनसीईआरटी, कम से कम इतना तो आप पढ़ ही लीजिए। लेकिन लेकिन मेरा ये सुझाव है कि यदि आपके पास समय है और आप अपने कंसेप्ट को बहुत ही बेहतरीन तरीके से बिल्डअप, मतलब एक कहते हैं ना नींव को मजबूत करना चाहते हैं, भाई महल तभी ना बना पाओगे जब नींव मजबूत होगी, तो मेरे हिसाब से आपको छठी से लेके बारहवीं तक की एनसीईआरटीज को बहुत अच्छे से पढ़ना प्लस समझना जरूरी है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अब अगली बात कर लेते हैं हम पॉलिटी के बाद दूसरा मुद्दा ले लेते हैं हम इतिहास का, हिस्ट्री का। हिस्ट्री का कोई विकल्प ही नहीं है एनसीईआरटी के अलावा। मान लीजिए बहुत सारे स्टूडेंट्स, इनफैक्ट मैक्सिमम जो स्टूडेंट्स होते हैं ना, उनको इतिहास से थोड़ा डर वर लगता है, है ना। एक तो उनको इतिहास नहीं समझ में आता, उनको ये नहीं पता होता हमें पढ़ना क्या है, शुरुआत कैसे करें इतिहास की, और उल्टा अगर कोई एडवांस लेवल की बुक शुरू में उठा ली तो दिमाग का दही हो जाना है भाई, सीधी सी बात है, कैसे समझ पाओगे। इसलिए बेसिक से शुरू करो। इतिहास की आप सिक्स्थ से लेके ट्वेल्थ की एनसीईआरटीज पढ़ोगे, इन सिक्स्थ टू ट्वेल्थ की एनसीईआरटीज में आपके चारों पोर्शन, जिसमें आपका एंशिएंट, आपका मेडाइवल, आपका मॉडर्न और आपका वर्ल्ड, इस वर्ल्ड हिस्ट्री, यानी इन चारों <clears throat> एनसीईआरटीज, मतलब ये, ये चारों पोर्शंस आपके एनसीईआरटीज से कवर हो जाएंगे। मैं ये नहीं कह रही कि बिल्कुल कवर हो जाएंगे, लेकिन आपका एक ठीक ठाक बेस बन जाएगा। आर एस शर्मा की एनसीईआरटी पढ़ोगे तो आपका एंशिएंट हिस्ट्री का बेहतरीन बेस बन जाएगा। आप सतीश चंद्रा पढ़ोगे एनसीईआरटी तो आपका मेडाइवल का बेस बन जाएगा। विपिन चंद्रा तो मॉडर्न का रामबाण है। विपिन चंद्रा को हमें, मतलब देखो, वैसे हम, मैं आऊंगी एडवांस लेवल पे तो स्पेक्ट्रम की भी बात करेंगे, लेकिन जब आप एनसीईआरटी पढ़ोगे ना विपिन चंद्रा, वो इतनी सरल भाषा में दी गई है, इतने मतलब कहते हैं ना कि आप बस पढ़ते जाओगे, यदि फुल कंसंट्रेशन से पढ़ रहे हो तो आपको मुद्दे समझ में आते जाएंगे, ठीक है, ध्यान रखिएगा। और इसके साथ ही वर्ल्ड हिस्ट्री की आपको बेसिक बेसिक समझ हो जाएगी एनसीईआरटी से। तो इतना आपको सबसे पहले करना है, ठीक है। तो पॉलिटी सिक्स टू ट्वेल्थ हो गए, और यदि आप आपकी पॉलिटी में समझ अच्छी है तो ग्यारहवीं की दो, बारहवीं की दो, चार एनसीईआरटी से काम चल सकता है। लेकिन हिस्ट्री में आप कम से कम एंशिएंट, मेडाइवल, मॉडर्न, वर्ल्ड, तीनों चारों की एक एक एनसीईआरटी जो जो है वो आप क्रमबद्ध तरीके से कंप्लीट करेंगे। इसके साथ अब बात कर लेते हैं ज्योग्राफी की। भाई बिना ज्योग्राफी की एनसीईआरटी के मुझे नहीं लगता कि आपका कंसेप्ट बेहतर बन सकता है, ये मैं डंके की चोट पे कह सकती हूँ। विशेष तौर पर ग्यारहवीं क्लास की जो दो एनसीईआरटी है ना, वो बेसिकली क्या कहें हम, UPSC की गीता है भाई वो।
मतलब इतना शानदार कंसेप्ट सिर्फ ग्यारहवीं की दो ज्योग्राफी की एनसीईआरटीज में दिया हुआ है, जितना आपको बड़ी बड़ी किताबों में नहीं मिलेगा। दूसरी बात, ये दोनों एनसीईआरटी काफी ठीक ठाक टफ है, कठिन है। विशेष तौर पर जो भौतिक भूगोल वाली एनसीईआरटी है ना, वो ठीक ठाक टफ है। एक बार में अच्छे से समझ में नहीं आएगी, आपको समय देना पड़ेगा। आप उसे यदि छठी सातवीं बार भी पढ़ोगे ना तो आपको एक नया कंसेप्ट मिल जाएगा। तो आप सोच लो आपको कितनी मेहनत करनी पड़ेगी। यानी इलेवेंथ की दोनों एनसीईआरटी आपको ज्योग्राफी में पढ़नी है, इलेवेंथ की दोनों एनसीईआरटी। लेकिन यहाँ पे मैं आपको स्पेशली कहना चाहूंगी कि यदि आप ज्योग्राफी में सारी एनसीईआरटी नहीं पढ़ना चाहते तो कम से कम सिक्स्थ की एनसीईआरटी जरूर पढ़ लेना। छोटी सी एनसीईआरटी है। इस सिक्स्थ की एनसीईआरटी में बेसिकली अक्षांश क्या है, देशांतर क्या है, सूर्य की गति क्या है, ये छोटे छोटे कंसेप्ट्स बहुत ही सरल भाषा में बहुत ही बेहतरीन एग्जाम्पल्स के साथ आपको आपको समझाए गए हैं। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा छठी की ये वो है जो मैं अनिवार्य बता रही हूं कि पढ़ना ही पढ़ना है। यानी छठी की एनसीईआरटी पढ़ोगे ज्योग्राफी में, आप सातवीं, आठवीं, नौवीं, दसवीं की एनसीईआरटी फिर भी स्किप कर सकते हो यदि आपके पास समय नहीं है, क्योंकि उनके डेटास थोड़े पुराने हो गए हैं। लेकिन ग्यारहवीं की दोनों एनसीईआरटी एनसीईआरटीज आपको पढ़नी ही पढ़नी है, उनका कोई दूसरा विकल्प नहीं है। और केवल पढ़ना नहीं है, समझना है। ये तो हर चीज के साथ लागू होगा, हर किताब के साथ लागू होगा। अगला मुद्दा है वर्तमान में जो एग्रीकल्चर से रिलेटेड जो ज्योग्राफी है ना, उसका रेशियो बढ़ता जा रहा है, चाहे पीटी हो चाहे मेंस हो। तो उसके लिए बेहतरीन सोर्स आपको मिल जाएगा। ज्योग्राफी की बारहवीं की दो एनसीईआरटी हैं, लिखते जाइएगा अगर आप बिल्कुल नए स्टूडेंट हैं और आपको समझ में नहीं आ रहा है कि हमें कहां से पढ़ना है, तो ध्यान रखिएगा ज्योग्राफी में छठी, ग्यारहवीं की दोनों और बारहवीं की दोनों, ये कंपलसरी हैं सारी की सारी एनसीईआरटीज पढ़ना। और इसके लिए एक सही उपाय ये हो सकता है, देखो एनसीईआरटीज पढ़ने का सही उपाय, या तो आप ग्रुप में पढ़ो। मान लीजिए किसी को कोई किसी स्टूडेंट को ज्योग्राफी का ज्ञान है तो वो आपको ज्योग्राफी पढ़ा दे, किसी को हिस्ट्री का ज्ञान है, मान लो आपको हिस्ट्री का ज्ञान है तो आप उनको हिस्ट्री पढ़ा दे, किसी को पॉलिटी का ज्ञान है तो वो पॉलिटी। इससे क्या होगा ना, एक तो एनसीईआरटी कवर हो जाएंगी, एक समझ बनेगी एनसीईआरटी में, है ना। और एक जब आप बोल के पढ़ते हैं या समझाते हैं या समझते हैं तो चीजें दीर्घकालिक समय तक आपकी मेमोरी में रहती हैं। या इसका एक दूसरा विकल्प हो सकता है कि आप कोई भी किसी भी कोचिंग का बैच ज्वाइन कर सकते हो, और सबसे बेहतरीन बैच चल रहा है StudyIQ IAS Hindi कि आप वेबसाइट या ऐप पे जाओगे तो एनसीईआरटी का हंड्रेड डेज का बैच चल रहा है। समझ में आया? सौ दिन में सारी एनसीईआरटी खत्म, और इतने बेहतरीन तरीके से एनसीईआरटीज पढ़ाई जा रही हैं वहां पे, समझ बनाते हुए, एक एक कंसेप्ट को कंप्लीट कराते हुए। ये बात मैं डंके की चोट पे इसलिए कह रही हूँ क्योंकि मैंने पॉलिटी की एनसीईआरटी खत्म कराई है।
और अगर कोई स्टूडेंट यहाँ पे देख रहा है जो मेरी पॉलिटी की एनसीईआरटी की क्लासेस में था, वो स्टूडेंट बहुत आ, क्या कहेंगे, एक राहत की सांस फील कर रहा होगा, क्योंकि पॉलिटी की इतनी भारी भारी भरकम एनसीईआरटी हमने मात्र 20 से 25 दिन में कंप्लीट की, बेहतरीन कंटेंट, बेहतरीन कंसेप्ट के साथ। और ये जो बैच होता है ना, जो StudyIQ IAS Hindi पे जो एनसीईआरटी का बैच होता है, ये मात्र पंद्रह सौ रुपये में होता है, यानी पंद्रह सौ रुपये में आपकी सारी एनसीईआरटी कंप्लीट कराई जाती हैं। तो आप इस तरीके के बैचेस से जुड़ सकते हैं। एनीवे कोई बात नहीं, ये हो गया आपका बेसिक। विशेष तौर पे मैंने पॉलिटी की बात की, हिस्ट्री की बात की, ज्योग्राफी की बात की। अब एक बार बात कर लेते हैं इसी बेसिक में ही अगला मुद्दा क्या बचता है हमारे पास, साइंस का। तो ध्यान रखिएगा, साइंस में आप बेसिक के लिए सिक्स टू ट्वेल्थ की एनसीईआरटी देख सकते हैं, लेकिन साइंस और साइंस टेक वाला जो एरिया है ये विशेष तौर पर करंट रिलेटेड एरिया ज्यादा है, तो आप बेसिक के लिए एनसीईआरटी देख सकते हैं और करंट के लिए आपको जो भी मंथली मैगजीन है उसको फॉलो करना पड़ेगा। इसके साथ ही साइंस एंड टेक के साथ ही मैं आप लोगों को बता दूं कि एनवायरनमेंट, ठीक है, एनवायरनमेंट के लिए ट्वेल्थ की बायो की एनसीईआरटी आती है। इस बायो की एनसीईआरटी के लास्ट फोर चैप्टर्स, पिछले चार जो चैप्टर्स हैं वो रामबाण है, क्लिष्ट है। क्लिष्ट का मतलब समझते हो ना, कठिन है, आपको समय लगेगा समझने में। जिसका एनवायरनमेंट से कोई लेना देना नहीं रहा है उसको समय लगेगा, लेकिन आपने यदि एक बार समझ लिया तो आपके लिए चीजें काफी आसान हो जाएंगी। ठीक है, ध्यान रखिएगा। तो एनसीईआरटीज के लिए आप एनवायरनमेंट के लिए जो ट्वेल्थ क्लास की बायो है उसे बहुत ही अच्छे से कंप्लीट कर सकते हैं। अब यदि मैं एक और बात करूं इकोनॉमी की, तो इकोनॉमी में कई बच्चों को बहुत कंफ्यूजन रहता है, मैम कौन सी पढ़ें, छठी से बारहवीं पढ़ें, क्या पढ़ें। इकोनॉमी में इलेवेंथ की एनसीईआरटी मोर देन इनफ है, और यदि मैक्रो इकोनॉमी पढ़ना चाहते हो तो ट्वेल्थ की एनसीईआरटी पढ़ लो। लेकिन ट्वेल्थ की एनसीईआरटी पढ़ने के क्रम में आपको इस बात का ध्यान रखना है, बहुत ज़्यादा ये आंकड़ों और इनके चक्कर में नहीं पढ़ना है, खाली कंसेप्ट समझने हैं। यानी इलेवेंथ और ट्वेल्थ की जो एनसीईआरटी है वो भी बहुत सिलेक्टेड पढ़ना है, उसमें से पूरी एनसीईआरटी नहीं पढ़नी है। ये हो गया हमारा बेसिक। तो बेसिक में हमने क्या क्या पढ़ा, पॉलिटी पढ़ लिया, हिस्ट्री पढ़ लिया, ज्योग्राफी पढ़ लिया, इकोनॉमी पढ़ लिया, एनवायरनमेंट पढ़ लिया और साइंस पढ़ लिया। ठीक है, तो ध्यान रखिए। बाकी मैं जब एडवांस पे आऊंगी तो कुछ कुछ चीजें अगर एनसीईआरटी से रिलेट होंगी तो मैं जरूर बताऊंगी। यहां तक किसी भी बच्चे को कोई दिक्कत, ध्यान रखना, पहला काम जो भी बच्चा शुरुआत कर रहा है, यकीन मानिए आपको बहुत लाभ होगा। आप एक ही दम, मतलब होता है ना, मान लो सौ सीढ़ियां हैं, एक ही बार में सौवीं सीढ़ी पे तो उछल के नहीं जा सकते हो, धीरे धीरे धीरे। और UPSC की जो प्रिपरेशन है उसमें अपने आप में एक डेढ़ से दो साल का समय लगता ही है। तो यदि इस समय को आप बेहतर तरीके से यूटिलाइज करो तो आप अपनी नींव को इतना ज्यादा मजबूत कर लेते हैं तो कि फिर भवन बनना तय है। ठीक है, ध्यान रखिएगा। तो नींव को मजबूत करना बहुत ज्यादा जरूरी है। वही बोल रही हूँ गणेश, आप इस तरीके से जो मैं बता रही हूँ बेसिक से इस तरीके से शुरू कर सकते हैं। क्या बोल रहे हैं मैम, इकोनॉमिक्स के लिए बता दीजिए। इकोनॉमिक्स के लिए बता रही हूँ, जैसे इकोनॉमिक्स के लिए मैं अभी बुक्स बता रही हूँ तो मैंने आपको एनसीईआरटी की केवल दो एनसीईआरटी बताया, ग्यारहवीं और बारहवीं, उसमें डेटास वगैरह आपको ज़्यादा नहीं देखने हैं। ठीक है, ये तो हो गया आपका बेसिक किताबें। अब यदि हम एडवांस लेवल पे जाएं, पेपर वाइज जाएंगे, बहुत कंफ्यूजन रहता है बच्चों को। यदि मैं एडवांस लेवल पे सबसे पहले फर्स्ट पेपर की बात करूं तो फर्स्ट पेपर के कितने सेक्शन हैं? सबसे पहले आपका इतिहास आ गया, कला संस्कृति आ गया, इसके साथ ही आपका ज्योग्राफी आ गया और इसके साथ ही आपका सोशल इश्यूज आ गया, मतलब सोसाइटी आप मान लो, सोसाइटी, ठीक है, समाज, मैं भारतीय समाज ही लिख देती हूँ। इस समाज से ही सोशल इश्यूज, मतलब आप सोशल इश्यूज बोल सकते हो, सोसाइटी बोल सकते हो। इतनी चीजें आपको पढ़नी है, मतलब इतने आपको सब्जेक्ट देखने हैं जीएस के फर्स्ट पेपर में। तो इतिहास के लिए आप एनसीईआरटीज पढ़ चुके हो। अब आप कहोगे कि मैम आ, क्या एनसीईआरटी से ही कवर हो जाएगा? तो नहीं, आपको कुछ कुछ चीजें एडवांस बुक्स में पढ़नी पड़ेंगी। जैसे इतिहास की यदि मैं बात करूं, एंशिएंट के लिए ध्यान रखिएगा दोस्तों, एंशिएंट के लिए आप जो रामशरण शर्मा की किताब थी, आर एस शर्मा की किताब थी, उस पर डिपेंडेंट रह सकते हैं। कोई बहुत बड़ी आपको किताब पढ़ने की जरूरत नहीं है, ठीक है। मैं बताऊंगी और क्या करना है आपको। एंशिएंट के लिए वो, मेडाइवल के लिए जो आपने पढ़ी थी, कौन सी पढ़ी थी? Satish Chandra, more than enough है। मॉडर्न के लिए आपने क्या पढ़ी थी? विपिन चंद्रा की एनसीईआरटी। तो आप विपिन चंद्रा की एक किताब पढ़ सकते हैं, प्लस स्पेक्ट्रम आप पढ़ लेंगे तो काफी ज्यादा फैक्चुअल नॉलेज के साथ साथ काफी कंसेप्चुअल नॉलेज भी आपको ठीक ठाक हो जाएगा। यानी कुछ चीजें तो आप बेस के तौर पे एनसीईआरटीज में ही कंप्लीट कवर कर चुके हैं, कुछ चीजें नहीं पढ़नी पड़ेंगी। जैसे आपने विपिन चंद्रा एनसीईआरटी पढ़ी थी, अब विपिन चंद्रा की एक किताब पढ़ लीजिए, बहुत सरल लैंग्वेज में है। स्पेक्ट्रम आपको पढ़ना ही पड़ेगा क्योंकि मॉडर्न हिस्ट्री के लिए स्पेक्ट्रम एक बेहतरीन बुक है। तो इतनी दो बुक्स आप मान के चलिए, और यहाँ पे केवल एक ही मान के चलो, स्पेक्ट्रम सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। विपिन चंद्रा तो आप एनसीईआरटीज में पढ़ ही चुके हो, साथ ही विपिन चंद्रा में आप सिलेक्टेड टॉपिक पढ़ सकते हो, पूरी नहीं पढ़नी है तो जैसे गांधीयन मूवमेंट देख लिए, जैसे मजदूर किसान आंदोलन देख लिया इस दौर का, ठीक है। तो मतलब कुछ सिलेक्टेड सिलेक्टेड टॉपिक आप देख सकते हो, वो फिर डिपेंड करेगा आपके टॉपिक्स के अकॉर्डिंग, ठीक है। अब आप कहोगे मैम वर्ल्ड हिस्ट्री के लिए क्या करें, तो कई लोग आपको कहेंगे जैन एंड माथुर पढ़ लो, ये पढ़ लो, वो पढ़ लो। भाई वर्ल्ड हिस्ट्री में अभी तक एक से दो क्वेश्चन आते हैं, ट्रेंड बढ़ भी जाएगा तो दो से चार क्वेश्चन आएंगे। इस वर्ल्ड हिस्ट्री के लिए जो आपने एनसीईआरटी पढ़ी थी ना, पहली बात तो ये मोर देन इनफ होती है। इस वर्ल्ड हिस्ट्री के लिए इस एनसीईआरटी के साथ आप किसी भी कोचिंग के नोट्स पढ़ लोगे, बहुत सारी कोचिंग्स के नोट्स अवेलेबल हैं, StudyIQ के नोट्स भी अवेलेबल होंगे हिंदी माध्यम के, तो इतने नोट्स से काम चल जाएगा। आपको कोई स्पेशली बहुत लंबी चौड़ी किताब नहीं पढ़नी है। पढ़ना चाहते हो तो वर्ल्ड हिस्ट्री में एक से एक किताबें आती हैं, फ्रेंच रिवॉल्यूशन पे अलग किताब मिल जाएगी, अमेरिकन रिवॉल्यूशन पे अलग मिल जाएगी, नेपोलियन पे अलग मिल जाएगी, है ना, बड़ी बड़ी मोटी मोटी किताबें, लेकिन कोई ज़रूरत नहीं है उतना पढ़ने की। इतिहास में आपको इतना करना है, इतना करना पड़ेगा। ये मैंने मिनिमम बताया है, ध्यान रखिएगा। ये मैं बहुत, मैं आपको ना यहाँ पे छत्तीस किताबें गिनवा सकती हूँ, ग्रोवर एंड ग्रोवर ले लो, जैन एंड माथुर ले लो, झा एंड श्रीमाली ले लो, है ना, और सत्तर किताबें। लेकिन नहीं भाई, काम क्या करना है, किताबें एक एक रखनी है, लेकिन इन किताबों को कम से कम दस दस पंद्रह पंद्रह बार पढ़ना है। मतलब एकदम जिसे कहते हैं ना पी जाना है किताबों को, उस लेवल की प्रिपरेशन आपको करनी पड़ेगी, उसका लाभ ज्यादा होगा। बकायदा कि हम दस अलग अलग किताबें पढ़ें, उसकी तुलना में हम एक किताब को दस बार पढ़ेंगे। तो ये ज्यादा तो नहीं लगा आपको इतिहास में भाई, एक एक बेसिक बेसिक किताबें तो पढ़ोगे ही। और मैंने तो एंशिएंट और मेडाइवल में तो आपको एनसीईआरटी ही बताया है, उसके अलावा किसी कोचिंग के नोट्स या फिर आप जो टेस्ट सीरीज वगैरह देते हो उसके क्वेश्चंस को, यदि मेंस के क्वेश्चंस वगैरह का फॉर्मेट वगैरह देख लोगे तो आपके टॉपिक्स तैयार हो जाएंगे, ठीक है। इतना करना है आपको। अब आते हैं हम कला और संस्कृति में। तो कला और संस्कृति के लिए एक एनसीईआरटी आती है, देखना आर्ट एंड कल्चर की एनसीईआरटी, प्लस एक सीसीआरटी आती है। ये सीसीआरटी इस शेप में मिलेंगी आपको, लंबे से शेप में। बड़े अच्छे से कला और संस्कृति को दिया गया है। नृत्य है तो नृत्य की मुद्रा दी गई है, क्या क्या उसकी मूलभूत विशेषताएं होती हैं। और ये सीसीआरटी मतलब बहुत लंबी चौड़ी बुक नहीं है, यदि आप थोड़ा सलीके से पढ़ोगे तो मुश्किल से दस से पंद्रह दिन में कवर हो जाने वाली बुक है सीसीआरटी। और ऐसे तो इसमें आर्ट एंड कल्चर में एक बहुत ही फेमस बुक आती है, एकदम नाम स्किप हो रहा है यार, बहुत फेमस बुक है, बहुत ही फेमस, आप में से भी कोई बता देगा, आ, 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 कोई बताएगा?
लेकिन मतलब अभी इतना समझो, उस किताब को पूरा पढ़ने की ज़रूरत नहीं होती है। मैं बता दूंगी आप लोगों को, ध्यान रखना, अभी थोड़ी देर में रिकॉल भी हो जाएगा अपने आप, अभी नहीं सोचूंगी, ध्यान रखिएगा किसी। और यहाँ पे आपको एक चीज़ और ध्यान रखनी है, मान लो आपने कोई किताब पढ़ना शुरू किया तो उस किताब को शुरू से थोरोली मत पढ़ो। ये मेरा पैटर्न था और मुझे ये पैटर्न ठीक लगता था। आप किसी भी किताब को टॉपिक वाइज पढ़ो और शुरू में इंटरेस्टिंग टॉपिक पढ़ो। इससे क्या होगा, आपका इंटरेस्ट डेवलप होगा उस क्लास। नितिन सिंघानिया, बिल्कुल सही बात है, अंजलि ने याद दिला दिया, आर्ट एंड कल्चर में नितिन सिंघानिया की बुक आती है, लेकिन नितिन सिंघानिया की बुक पूरी पढ़ने की जरूरत नहीं है आपको कि शुरू से लेके, कई बच्चे होते हैं ना, नहीं पता होता यार, मासूम से बच्चे हो आप लोग, बताने वाला कोई होता नहीं है, आसपास कोई आईएएस आईपीएस कोई सिलेक्टेड बंदा होता नहीं है, है ना, तो पूरी नहीं पढ़नी होती है हमें। मेन मेन, जैसे मान लो आपको डांस फॉर्म्स में कुछ दिक्कत आ रही है तो डांस देख लिया आप, आप, आप और कला के अन्य रूप, जहां जहां आपको दिक्कत आ रही है आप एक बेस के तौर पे इसका सहारा ले सकते हो, ठीक है। तो आर्ट एंड कल्चर में एनसीईआरटी, सीसीआरटी और नितिन सिंघानिया के कुछ सिलेक्टेड टॉपिक, पूरी नहीं पढ़नी है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अब यदि हम ज्योग्राफी की बात करें तो ज्योग्राफी का बेस तो मैं आपको बता ही चुकी हूं, छठी की एनसीईआरटी, ग्यारहवीं की दोनों एनसीईआरटी, बारहवीं की दोनों एनसीईआरटी। इसके साथ ही आप माजिद हुसैन की बुक पढ़ सकते हैं। माजिद हुसैन के साथ ये जो माजिद हुसैन की बुक आती है ना, इस बुक में कुछ कुछ कंसेप्ट्स को काफी डिटेल से दिया हुआ है। तो मान लो जो आपके कंसेप्ट्स एनसीईआरटीज में कंप्लीट नहीं हो रहे हैं, आपको लगता है कि थोड़ा और हमें गहन तरीके से इस मुद्दे को पढ़ना चाहिए, तो आप माजिद हुसैन से उसको कंप्लीट कर सकते हैं। इसके साथ मैं एक छोटी सी बुक और बताऊंगी, लेकिन वो बेसिकली अलग से बुक नहीं है, वो एनसीईआरटी ही है। ध्यान रखिएगा, एक बुक आती है दोस्तों महेश बर्नवाल की, ये पता है ये पीटी के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। महेश बर्नवाल की जो बुक आती है ये बेसिकली बुक नहीं है, महेश बर्नवाल की एक बुक आती है ज्योग्राफी की, ये बेसिकली एनसीईआरटी का ही एक जगह कंपाइलेशन है, एक जगह कंपाइल कर रखा है एनसीईआरटी को ही। लेकिन जब एग्जाम पास होता है, विशेषकर पीटी पास होता है, तो हमें लगता है यार हमें कुछ ऐसा सोर्स मिल जाए जिससे हम क्विक रिवीजन कर लें, जिसमें डेटा भी हो, है ना, जिसमें सारे चीज़ें एक जगह मिल जाएं। तो आपके लिए ये जो महेश बर्नवाल की किताब है ये एक बेहतर मार्गदर्शन कर देगी, लेकिन ये पीटी के पॉइंट ऑफ व्यू से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से ज़्यादा महत्वपूर्ण हम नहीं कह सकते, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा।
मैं वही बोल रही हूँ, मेंस के लिए है माजिद हुसैन, पीटी के लिए नहीं है। पीटी के लिए तो मैंने आपको बता दिया ना, एक महेश बर्णवाल आती है छोटी सी, ये बेसिकली एनसीईआरटी का ही कंपाइलेशन है। आ, मतलब मुश्किल से जब हम मान लो अगर आप आपने ज्योग्राफी का छठी की एनसीईआरटी और सारी एनसीईआरटी कवर कर रखी हैं और आपका एक अच्छा कंसेप्ट है ज्योग्राफी के ऊपर, तो आपको ये महेश बर्णवाल पढ़ने में मुश्किल से दस दिन लगेंगे। मतलब तीन तीन घंटे आप पढ़ोगे, चार चार तीन तीन चार चार घंटे, तो आप दस दिन में इस महेश बर्णवाल को खत्म कर लोगे अच्छे से। और फिर जो जो इंपॉर्टेंट उसके एरियाज हैं जहां से पीटी में क्वेश्चन बनते हैं उनको थोड़ा तीन चार बार रिवाइज कर लो, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा। अब बात कर लेते हैं दोस्तों सोसाइटी की, तो ध्यान रखना सोसाइटी से रिलेटेड भी दो एनसीईआरटीज आती हैं ट्वेल्थ की, सोशल इश्यूज की। इसके साथ सोसाइटी में राम आहूजा की एक बुक आती है, राम आहूजा। साथ ही हमें सोसाइटी में करंट इश्यूज की तरफ भी बहुत ज़्यादा ध्यान देना होता है। भाई सोशल इश्यूज में क्या चल रहा है, महिलाओं से रिलेटेड कौन से मुद्दे हैं, वृद्धों से रिलेटेड कौन से मुद्दे हैं, क्या-क्या नए-नए इश्यूज आ रहे हैं करंट में सोशल इश्यूज से रिलेटेड। तो करंट का ठीक-ठाक रोल होता है सोसाइटी में। तो सोसाइटी के लिए एनसीईआरटी हो गई, राम आहूजा हो गई और करंट इश्यूज हो गए। ये आपका फर्स्ट पेपर का पूरा स्ट्रक्चर है। और दोस्तों ये बुक्स वो हैं जो मिनिमम है, मिनिमम है। तरीका फिर वो अलग-अलग होगा। तरीका मैंने आपको अभी बोला, जैसे मान लो आप राम आहूजा भी उठाओगे तो ये नहीं होना चाहिए कि आज तेरा भाई पहले पेज से लेके और अंतिम पेज तक खत्म कर देगा। इस टारगेट से खत्म नहीं होती हैं चीजें, समझना होता है। तो आप उस बुक के शुरुआती दौर में थोड़े इंटरेस्टिंग चैप्टर उठा लो जो ज्यादा अच्छे से समझ में आते हो। उसके बाद बीच-बीच में एक आधा टफ चैप्टर उठा लो ताकि वो बैलेंस बना रहे इजी टफ का, और बुक कंप्लीट हो जाए और आपकी समझ बेहतर बन जाए, ठीक है। तो ये है फर्स्ट पेपर की बुक लिस्ट। इसके साथ ही मैं आप लोगों को ये कहना चाहूंगी कि जैसे मान लो आप सेल्फ स्टडी करते हो, आपके अंदर इतना अनुशासन है तो बहुत अच्छी बात है, आप सेल्फ स्टडी करके भी आराम से आईएएस बन सकते हो। मतलब ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि आप खुद से पढ़ के आईएएस बन ही नहीं सकते, आपको हंड्रेड परसेंट कोचिंग ही जरूरी होती है, ऐसा कोई रूल नहीं होता है। लेकिन, लेकिन उसके लिए आपके अं-, आपके अंदर अनुशासन होना चाहिए, एक माहौल होना चाहिए, डेली कम से कम सात से आठ घंटे का एक टारगेट सेट होना चाहिए। उस टारगेट के अकॉर्डिंग हंड्रेड परसेंट वो टारगेट जो है आपका कंप्लीट करने का, अ, उद्देश्य होना चाहिए डेली, तब जाके आप सेल्फ स्टडी करके परीक्षा पास कर सकते हो। लेकिन यदि आप किसी कोचिंग से जुड़ते हो, तो जैसे फॉर एग्जांपल आप StudyIQ IAS Hindi की टीम से जुड़ते हो, तो इन बुक्स का सारा जो कंटेंट है वो आपको हमारे नोट्स में ऑलरेडी मिलेगा। फॉर एग्जाम्पल मैं आप लोगों को सोसाइटी पढ़ाऊंगी, तो सोसाइटी में जो एनसीईआरटी का क्रक्स है, जो राम आहूजा का क्रक्स है, या जो करंट रिलेटेड इश्यूज हैं सो, सोशल इश्यूज से रिलेटेड, वो सारे के सारे आपको ऑलरेडी क्लास में मिल जाएंगे। फिर आपको एक्स्ट्रा अतिरिक्त किताब पढ़ने की जरूरत नहीं है, आप सिर्फ क्लास नोट्स और करंट पढ़ लोगे तो आपका काम चल जाएगा, ठीक है।
भाई अतिरिक्त लाभ तो होता ही है यदि आप एक टीम से जुड़ के पढ़ते हो, क्योंकि एक तो आप खुद अकेले मेहनत कर रहे हो और एक आपके साथ कम से कम दस टीचर मेहनत कर रहे हैं, तो दोनों में डिफरेंस तो आता ही है, है ना। तो ध्यान रखिएगा, एक अच्छा विकल्प हो सकता है किसी टीम के साथ जुड़ के पढ़ना। ये आपको समझ में आ गया फर्स्ट पेपर में क्या क्या बुक लिस्ट है। अब बात कर लेते हैं हम सेकंड पेपर की। सेकंड पेपर के बेसिकली चार पार्ट, आपका polity, governance, IR and social justice, ठीक है, ध्यान रखिएगा। ये चार इश्यूज हैं बेसिकली आपके। पॉलिटी में आप क्या पढ़ोगे, तो पॉलिटी में advance book one and only Laxmikanth. Laxmikanth की दो बुक्स आती हैं, ध्यान रखना। एक तो जो आप पढ़ते हैं, एक बात का ख्याल रखा कीजिए, एक दो साल पुरानी किताब तो चल जाती है, लेकिन ज्यादा पुरानी किताब मत खरीदना लक्ष्मीकांत की। नए नए एडिशन आते रहते हैं, मैं ये नहीं कह रही हर साल नई किताब खरीदो, लेकिन ज्यादा पुरानी नहीं होनी चाहिए आपकी बुक। तो पॉलिटी की यदि हम बात करें तो पॉलिटी की एनसीईआरटी आप पढ़ चुके हो, मैं रिवाइज करा रही हूँ ये एनसीईआरटी। इसके साथ आपको लक्ष्मीकांत पढ़नी ही पढ़नी है। इस लक्ष्मीकांत के साथ एक गवर्नेंस की भी लक्ष्मीकांत आती है, इसको भी आप देख सकते हैं। एनीवे, साथ ही करंट, करंट अफेयर्स बहुत ही ज्यादा जरूरी है पॉलिटी से करंट अफेयर्स को जोड़ना। इसके लिए आपको कोई भी एक मंथली मैगजीन पिक कर लेनी है, जैसे 365 आती है, ठीक ठाक मैगजीन है, या कोई भी जिस जो भी मैगजीन आप पढ़ते हैं, लेकिन उसमें मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से कंटेंट बेहतर होना चाहिए, ठीक है, ध्यान रखना। तो ऐसी भी कोई मैगजीन आप समय समय पे मान लो पॉलिटी के जो आप स्टैटिक पोर्शन पढ़ा है उसके साथ कनेक्ट करते जाओ, या फिर कोई कोचिंग पढ़ते हो तो उसके क्लास नोट्स, इतना आपको पॉलिटी में पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। गवर्नेंस के लिए आपको अलग से कोई बुक पढ़ने की जरूरत मेरे हिसाब से नहीं है। आप इसके लिए किसी भी कोचिंग के नोट्स ले लें, प्लस वैल्यू एडिशन कर लें, जैसे एआरसी वगैरह है, एआरसी की रिपोर्ट्स वगैरह है, और एआरसी की रिपोर्ट्स में भी खाली रिकमेंडेशंस वगैरह पे ही ध्यान देना है, पूरी एआरसी की रिपोर्ट नहीं पढ़नी होती, खाली रिकमेंडेशंस, और सारी एआरसी भी इंपॉर्टेंट नहीं होती, किसी दिन इस पे भी मैं वीडियो बना दूंगी। एनीवे, गवर्नेंस के लिए कोई अलग से किताब मत पढ़ना भाई, कितनी किताबें पढ़ोगे, मिनिमम बता रही हूँ इतना, लेकिन आपको गवर्नेंस एक पूरा पार्ट है भाई, आपको कुछ तो पढ़ना पड़ेगा ना, तो आप किसी भी कोचिंग के नोट्स उठा लीजिए। StudyIQ IAS Hindi का जो बैच है इसमें गवर्नेंस मैं कंप्लीट कराने वाली हूँ, और जो गवर्नेंस कंप्लीट कराऊंगी उसमें स्टैटिक के साथ करंट ऐड ऑन करके आपको पढ़ाया जाएगा, उससे ज़्यादा आपको कुछ नहीं पढ़ना होता। लेकिन यदि आप खुद से भी पढ़ना चाहते हैं तो बहुत आसानी से गवर्नेंस नोट्स के माध्यम से कवर हो जाता है, ठीक है, ध्यान रखना। आईआर, आईआर में एक आपकी ट्वेल्थ की वर्ल्ड हिस्ट्री की जो एनसीईआरटी थी ना, ट्वेल्थ की वर्ल्ड हिस्ट्री की जो एनसीईआरटी थी, ये बेस का काम करेगी। कौन से बेस का? विशेष तौर पर 1945 से लेके और 1990 तक विश्व में क्या चला है, कैसे शीत युद्ध हुआ, कौन कौन सी घटनाएं हुई, पंचशील क्या था, मतलब इस तरीके की जो सारी बातें थी वो आप इन एनसीईआरटीज में अच्छे से पढ़ोगे। इस एनसीईआरटी में यानी आपका बेस बन जाएगा आईआर के लिए। आईआर के लिए काफ़ी सारी बुक्स लोग रेफर करते हैं, जैसे एक सीकरी की बुक आती है, एक तपन विश्वाल की बुक आती है, लेकिन मेरा व्यक्तिगत तौर पे ये मानना है कि यदि आपका बेस स्ट्रोंग है और आप किसी को भी, जैसे यूट्यूब पे मैं आप लोगों को आईआर पढ़ा रही हूँ, ठीक है, आईआर की हमारी नौ बजे क्लास होती है सुबह, मैंने उसमें मतलब स्टैटिक से लेके एडवांस लेवल तक बेस्ट से बेस्ट कंटेंट ऐड करने का प्रयास किया है। इंग्लिश के पांच सोर्सेज के कंटेंट को निचोड़ के मैंने अपना एक कंटेंट बनाया है, तो मेरे हिसाब से वो आप लोगों के लिए एक बेस्ट माध्यम हो सकता है आईआर को कवर करने का। किताब के चक्कर में आईआर में मत पढ़ना, क्योंकि आईआर में आपको थोड़ा सा स्टैटिक जानना होता है और ज्यादा करंट जानना होता है, लेकिन करंट को समझने के लिए थोड़ा स्टैटिक नॉलेज ज़रूरी होता है। तो दोनों का बैलेंस आपको मेरी क्लासेस में मिल जाएगा, आप वहां से आसानी से कवर कर सकते हैं। इसके साथ ही ये ट्वेल्थ क्लास की वर्ल्ड हिस्ट्री वाली एनसीईआरटी हो गई। साथ ही आप अगर मेरा समझ में नहीं आ रहा है आपको तो आप किसी भी क्लास के नोट्स पढ़ सकते हो, प्लस करंट अफेयर से तो ऐड करना ही पड़ेगा भाई, आईआर पूरा करंट का खेल है, ठीक है, आईआर पूरा करंट का खेल है। इसके साथ ही सोशल जस्टिस है, ये तो योजनाएं वगैरह हैं, तो योजनाएं वगैरह ये पूरा करंट, इसके लिए कोई अलग से किताब नहीं है, पूरा जो भी इसका सिलेबस है, सिलेबस के अकॉर्डिंग आपको योजनाएं वगैरह सरकार की आती हैं, वहां से ये कवर हो जाता है आसानी से। एनीवे anyway, ये जो बैचेज आ रहे हैं इसमें आप लोगों का सोशल जस्टिस, सोसाइटी, गवर्नेंस, ये सब मैं कवर कराने वाली हूँ, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा। एनीवे सेकंड पेपर में सिर्फ इतना सा पढ़ना है आपको, पॉलिटी, एनसीईआरटी, लक्ष्मीकांत, करंट तो पढ़ना ही है, गवर्नेंस के लिए किसी किताब की जरूरत नहीं है, नोट्स प्लस एआरसी और करंट इश्यूज पढ़ सकते हो। आईआर के लिए ट्वेल्थ की वर्ल्ड हिस्ट्री, मेरे नोट्स या किसी अन्य कोचिंग के नोट्स और करंट अफेयर्स, और सोशल जस्टिस के लिए जो करंट से रिलेटेड इश्यूज हैं वो मोर देन इनफ है। समझ में आया यहाँ तक? ज्यादा है लेकिन बच्चे इतना तो पढ़ना पड़ेगा। अगर आप ये सोच रहे हो कि मैम हम ल्यूसेंट पढ़ के आईएएस बन नहीं सकते क्या, कई बार ऐसे कमेंट्स भी आते हैं मैम ल्यूसेंट पढ़ के आईएएस बन जाएंगे, तो भाई ल्यूसेंट पढ़ के आईएएस कैसे बन जाओगे? जिला संभालना है भाई आपको, जिला जिला नहीं संभालना, आपको देश की नीतियां बनानी है। किसानों की क्या नीतियां होंगी, शिक्षा के लिए क्या नीति होगी, महिलाओं के लिए क्या पॉलिसी हो, वृद्धों के लिए क्या हो, बच्चों के लिए क्या हो, हमारे देश का भविष्य आप लोगों के द्वारा बनाई गई नीतियों पे डिपेंड करेगा भाई, नीतियों पे निर्भर करेगा। तो आपके पास इतना ज्ञान तो होना चाहिए और विभिन्न आयामों का, विभिन्न विषयों का ज्ञान होना चाहिए कि आप एक बेहतर डिसीजन मेकर बन सको, पॉलिसी मेकर बन सको, सॉरी, ठीक है। तो पॉलिसी मेकर कब बनोगे? ल्यूसेंट पढ़ के पॉलिसी बना लोगे क्या? नहीं ना। तो इसलिए इतना बड़ा एग्जाम है तो उसके लिए आपको इतनी मेहनत तो करनी पड़ेगी, ठीक है। अब आते हैं थर्ड पेपर पे। थर्ड पेपर पे बेसिकली इकोनो सॉरी इको बड़ा पोर्शन है। इसके बाद साइंस एंड टेक ले लेते हैं, थोड़ा वर्ल्ड हिस्ट्री इसमें आ जाता है, एनवायरनमेंट का पोर्शन इसमें आ जाता है, और इसके साथ ही डिजास्टर मैनेजमेंट यानी आपदा प्रबंधन का इसमें पोर्शन आ जाता है। इकोनॉमिक्स के लिए आपने ग्यारहवीं की एनसीईआरटी, बारहवीं की एनसीईआरटी पढ़ी थी, मैक्रो वाली डेटास वगैरह को हटा के। साथ ही आप हिंदी मीडियम के जो स्टूडेंट हैं रमेश सिंह की किताब को पढ़ सकते हैं। लेकिन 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 बहुत ध्यान से सुनने योग्य बात है, रमेश सिंह की किताब अच्छी है लेकिन बहुत लेंदी है। आपको अपने सिलेबस को समझना पड़ेगा। सिलेबस समझा चुकी हूं आप लोगों को मैं, ठीक है, थर्ड पेपर का सिलेबस के टॉपिक वाइज आपको टॉपिक्स सिलेक्ट करके पढ़ने पड़ेंगे रमेश सिंह की किताब से, यानी आपको छांटना पड़ेगा क्या पढ़ना है क्या छोड़ना है। और शुरू से पढ़ने की जरूरत नहीं है, मैंने आपको किताब पढ़ने का तरीका बताया, किसी दिन मैं अलग से सेशन लूंगी एग्जाम्पल्स बताते हुए। एनीवे अभी इतना समझो कि इंटरेस्टिंग टॉपिक्स को पहले उठाना है ताकि हम सारे टॉपिक्स को अच्छे से कवर कर सकें, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा। इसके साथ आपको इकोनॉमी में बेसिकली योजना प्लस कुरुक्षेत्र, ये पतली पतली मैगजीन आती है दोस्तों, इनका इंपॉर्टेंस अभी बताऊंगी। साथ ही करंट का बहुत बड़ा रोल है इकोनॉमी में, तो जो आपकी मंथली मैगजीन है, डेली न्यूज़पेपर्स हैं, वो तो चलेंगे ही चलेंगे। डेली न्यूज़पेपर, मंथली मैगजीन आप इकोनॉमी वहां से कंप्लीट करेंगे ही करेंगे। बेसिक के लिए आप रमेश सिंह एनसीईआरटीज कर सकते हो। योजना और कुरुक्षेत्र दो ऐसी मैगजीन्स हैं, जैसे मान लो ये ना टॉपिक वाइज आती है, मान लो कि कभी एक पूरी योजना पूरी गरीबी पे आ गई, एक योजना कभी महिला सशक्तिकरण पे आ गई, कभी कुरुक्षेत्र आ गई कृषि विकास पे, है ना। तो टॉपिक वाइज होते हैं और उस टॉपिक से रिलेटेड एक मैगजीन में पांच से छह आर्टिकल्स होते हैं, बढ़िया बढ़िया यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर्स वगैरह वो आर्टिकल्स लिखते हैं, तो ठीक ठाक पॉइंट्स होते हैं उन आर्टिकल्स में। योजना को पढ़ने का एक सटीक तरीका पता है क्या होता है? हम ना योजना को लेके बैठे रहते हैं, अरे यार एक संडे चुनो, महीने में एक योजना आती है, संडे चुनो कोई भी एक, पाँच घंटा, मतलब मुश्किल से तीन चार घंटा योजना को लेके बैठो, साथ में हाईलाइटर लेके बैठो, जो मेन मेन, और पूरा नहीं पढ़ना होता, सिर्फ बिंदु देखे, मेन मेन हाईलाइटेड क्या क्या इश्यूज उठा रखे हैं, कौन कौन से पॉइंट हैं, उनको हाईलाइट करो, कॉपी पेन लो, उनको नोट कर लो, उस नोट्स के सामने उस योजना का नाम लिख लो, भाई हमने कृषि विकास से रिलेटेड योजना के नोट्स बना लिए, उस योजना को रख दो एक साइड में। इस तरीके से आप नोट्स बना के रख सकते हो। ये नोट्स आपको इकोनॉमी में भी हेल्प करेंगे, ये नोट्स आपको ऐसे में बहुत ही शानदार तरीके से हेल्प करने वाले हैं, ठीक है। तो ये काम जरूर करना मंथली मैगजीन के साथ योजना कुरुक्षेत्र। और जरूरी नहीं है हर महीने की पढ़ो, वो फिर डिपेंड करेगा कि इतनी इंपॉर्टेंट आई है, कहाँ जुड़ाव हो सकता है। मान लो महिला सशक्तिकरण के ऊपर कोई योजना आ गई और आपके पास ऑलरेडी महिला सशक्तिकरण से रिलेटेड ठीक ठाक कंटेंट है, बढ़िया कंटेंट है, तो आपको वो योजना पढ़ने की जरूरत नहीं है। सरसरी निगाह से देख लो, एक आधा पॉइंट एक्स्ट्रा मिले तो आप अपने नोट्स में ऐड कर लो, हो गया, है ना। मतलब ऐसा कंपल्शन नहीं है कि पढ़नी ही पढ़नी है, टॉपिक पे डिपेंड करता है योजना का या कुरुक्षेत्र का टॉपिक क्या है कि आप उसे पढ़ें कि नहीं पढ़ें, ठीक है बच्चे, ध्यान रखिएगा। साइंस मैं आपको बता चुकी हूँ, ये करंट का ही पूरा पार्ट है, तो आप इसके लिए करंट प्लस गवर्नमेंट की जो साइट्स हैं उससे उसको देख सकते हो। वर्ल्ड ज्योग्राफी में ये उसी से रिलेटेड हो जाएगा, जो आप माजिद हुसैन वगैरह पढ़ोगे ना, उससे ठीक ठाक कंप्लीट हो जाता है। एनवायरनमेंट के लिए मैंने बायो की NCERT बताई थी आप लोगों को, इसके साथ आप किसी भी एक कोचिंग के नोट्स पढ़ सकते हो, मतलब यदि आप सेल्फ स्टडी कर रहे हो तो किसी भी कोचिंग के नोट्स पढ़ सकते हो, और यदि इंग्लिश में पढ़ सकते हो तो शंकर IAS के नोट्स इसके लिए ठीक ठाक हैं, मतलब बढ़िया नोट्स हैं एनवायरनमेंट के लिए, ठीक है। इनफैक्ट यदि इंग्लिश में पढ़ सकते हो तो StudyIQ IAS के नोट्स बहुत ही शानदार हैं एनवायरनमेंट में, ध्यान रखिएगा, बहुत ही शानदार नोट्स हैं। साथ ही करंट का बहुत ही जबरदस्त रोल है एनवायरनमेंट में, करंट के क्या क्या इश्यूज हो रहे हैं, कौन से सम्मेलन हो रहे हैं, क्या चल रहा है, तो करंट आपको यहां से देखना पड़ेगा। आपदा प्रबंधन में आपको एनडीएमए की साइट्स, एनडीएमए क्या भाई क्या क्या चल रहा है, और करंट से रिलेटेड जो इश्यूज आते हैं आपदा प्रबंधन, जैसे इस बार बारिश आपदा आई है, बाढ़ आपदा के तौर पे है, बादल फटना है, कई बार जंगल की आग होती है, तो जो करंट इश्यूज होते हैं ना वो सारे आपके करंट से पूरे हो जाते हैं, ध्यान रखिएगा। लेकिन एक बेसिक बेसिक नॉलेज आपदा प्रबंधन के लिए ऐसे कोई बुक नहीं है, जैसे मैंने आपको बताया ना गवर्नेंस के लिए आप किसी कोचिंग के नोट्स उठा सकते हो, ऐसे ही आपदा प्रबंधन के लिए भी आप किसी के नोट्स उठा सकते हो, किसी भी कोचिंग के। आपको अलग बुक पढ़ने की जरूरत नहीं है, पता लगे किसी ने बोल दिया आपदा प्रबंधन की किताबें पढ़ रहे हो तीन चार, भाई दो तीन क्वेश्चन आएंगे, नोट्स पढ़ो निकलो।
बात समझ में आई? जहां पे किताबों की जरूरत है वो मैंने बता दी है, इससे ज्यादा आपको मेरे हिसाब से पढ़ने की जरूरत नहीं है। हाँ, आप करंट पढ़ो, न्यूज सुनो, राज्यसभा लोकसभा पे डिस्कशन सुनो, आप मंथली मैगजीन को फॉलो करो, उससे आप एनरिच कर पाओगे अपने मटेरियल को। आप कुछ वैल्यू एडिशन कर सकते हैं, जैसे आप इकोनॉमी की बात करें तो नीति आयोग का जो थ्री ईयर प्लान है उसके कुछ डेटास को ऐड कर सकते हो, एआरसी की रिपोर्ट्स को ऐड कर सकते हो। ये फिर एक्स्ट्रा वैल्यू एडिशन है, ये फिर नेक्स्ट लेवल की मेहनत है जो आप एक स्टेज के बाद ऐड ऑन करोगे अपने नोट्स में। प्राथमिक तौर पे आपको इतना करना है, कर लोगे। थर्ड पेपर कुछ है ज्यादा, सिर्फ इतना पढ़ना है, लेकिन भाई ये अपने आप में बहुत है, ठीक है, कम नहीं है। अब बात कर लेते हैं फोर्थ पेपर की, आपका एथिक्स। तो एथिक्स में क्या करना है, एक बुक आती है लेक्सिकन, इंग्लिश में भी आती है, हिंदी में भी आती है। इस बुक को देख सकते हो आप, लेक्सिकन की बुक आती है। इसके साथ एआरसी, आप इसके लिए एआरसी की रिपोर्ट्स पढ़ सकते हो, केस स्टडीज पे मेहनत कर सकते हो, और इसके लिए किसी भी कोचिंग के नोट्स को आप बेस बना सकते हो। मतलब आपने लेक्सिकन की किताब पढ़ी, किसी भी कोचिंग के नोट्स को बेस बना लो। StudyIQ IAS Hindi के नोट्स भी आपको आसानी से मिल जाएंगे। और यदि आप क्लासेस ज्वाइन करना चाहते हो तो आपको एआरसी जोड़ के, केस स्टडीज़ और जो भी एक्स्ट्रा मटेरियल, जो भी करंट से रिलेटेड इश्यूज हैं, सब कुछ जोड़ के पढ़ाया जाएगा। इतना पढ़ना पड़ेगा भाई, और ये मैंने वो बताया है जो मिनिमम है। अब कई बच्चे बोल सकते हैं मैम नितिन सिंघानिया आपने आर्ट एंड कल्चर में बताई, पूरी पढ़नी है, तो मैं वहीं पे बता चुकी हूँ, पूरी नहीं पढ़नी, लेकिन कुछ कुछ सिलेक्टेड टॉपिक जरूर देखने हैं। इतना पढ़े बिना तो भाई आईएएस बनना मुश्किल है ना, है ना, ध्यान रखिएगा। तो ये हमारे चारों पेपर हो गए, तो समझ में आया होगा। बेसिक बुकें, बे, बेसिक बुक्स कौन कौन सी हैं, बेसिक से कहां से शुरुआत करें, एडवांस के लिए क्या पढ़ें, एक एक पेपर वाइज पढ़ा दिया, एक एक टॉपिक वाइज पढ़ा दिया। किसी का कोई डाउट है तो प्लीज मुझसे पूछ लीजिए। एस्पिरेंट ऑफ ड्रीम्स हुए सी सेट के लिए यार, सी सेट के लिए ना प्रैक्टिस करो यार, पिछले 2011 से लेके 22 तक के जो भी एग्जाम हुए हैं, इनफैक्ट अब तो 23 का भी हो गया भाई, 23 का तो देख के मुझे ही बुखार आ गया था। मैं तो ये सोच रही थी उन बच्चों का क्या हुआ होगा जो एग्जाम हॉल में बैठे हैं। UPSC अन्याय तो कर ही रहा है हिंदी माध्यम के स्टूडेंट्स के साथ।
भाई जब आप ये मतलब ये फिर वही पॉलिसी होगी ना कि हमें तो इंजीनियर्स को ही लेना है, हमें आप जीएस में कितना भी कमाल कर लो हम सी सेट में आपको बाहर निकाल देंगे। ये तो पॉलिसी ठीक नहीं है। हिंदी माध्यम के स्टूडेंट्स भी योग्यता रखते हैं, जीएस में इतना अच्छा स्कोर करते हैं और सी सेट की वजह से फेल हो जाते हैं, लेकिन हम सिस्टम से लड़ नहीं सकते। बात समझ में आई? हमें फिर अपनी प्रिपरेशन इस लेवल की करनी पड़ेगी कि भाई क्या हो गया, गांव से हैं तो क्या हो गया, गरीबी में जिए हैं तो हिम्मत तो है, जुनून तो है, जज्बा तो है। जब हम इतना पहाड़ जैसा जीएस का सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं तो थोड़ी मेहनत सी सेट में भी कर लेंगे। बात समझ में आई? तो सी सेट के लिए प्रैक्टिस करो, 11 से 23 तक के कंप्रीहेंशंस का लेवल देखो कैसे कैसे बढ़ा है, रीजनिंग मैथ्स के जो जो टॉपिक्स पूछे जा रहे हैं उन पे मेहनत करो, यही ऑप्शन है। एटलस पे आ रही हूँ काजल, बिल्कुल जरूरी है भाई, ज्योग्राफी में मिस हो गया था, एटलस याद दिला दिया काजल ने। ऑक्सफोर्ड का एटलस ले लो, बहुत ही ज्यादा जरूरी है। जब भी भी ज्योग्राफी पढ़ रहे हो एटलस साथ में लेके बैठो, ठीक है, उससे आपका ज्ञानवर्धन होता जाएगा, अलग से एटलस रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अंजलि ऐसी बात नहीं है बच्चे, आप अपना डाउट पूछो। र-, क्या बोल रहे हो मैम, रमेश सिंह तो खत्म ही नहीं <laughs> रमेश सिंह खत्म ही नहीं हो पा रही है यार। मैंने वही कहा, ये बड़ी बुक्स हैं, जैसे दो बुक्स आती हैं हिंदी माध्यम में, यदि मैं इकोनॉमिक्स की बात करूं, एक रमेश सिंह है, एक लाल एंड लाल की किताब आती है। तो ये बेसिकली बेसिक कंसेप्ट्स के लिए बहुत शानदार है, है ना, लेकिन पूरी नहीं पढ़नी अंजलि, मैं वही बोल रही हूँ, सारी की सारी किताब नहीं पढ़ रही, मैंने सिलेबस बताया हुआ है, सिलेबस के अकॉर्डिंग कुछ कुछ टॉपिक्स हैं उनको पढ़ो, बहुत ज़्यादा डिटेल में मत जाओ यहाँ पे, क्योंकि इकोनॉमी जो आएगी ना, कुछ टॉपिक्स उसके बेसिक से आ सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर इकोनॉमी आपकी करंट ओरिएंटेड होती है, है ना। लेकिन हाँ, करंट आपको तब तक समझ में नहीं आएगा जब तक आपका बेसिक स्ट्रोंग नहीं है। तो उसके लिए एनसीईआरटी प्लस रमेश सिंह या लाल एंड लाल कोई भी एक बुक आप फॉलो कर सकते हो। थोड़ा समय लगता है कंसेप्ट बनने में, इसलिए मैंने कहा UPSC की पूरी प्रिपरेशन में कम से कम डेढ़ से दो साल की तैयारी बेसिक है, ज़रूरी है, ठीक है। तो इतनी किताबें आपको बच्चे मिनिमम है जो कि आपको आवश्यक तौर पे पढ़नी पड़ेंगी। यहाँ पे मैं बता दूं, कई बार क्या होता है ना, हम स्वयं इतनी मेहनत नहीं कर पाते हैं, अनुशासन नहीं होता है, कई बार बहुत सारे व्यवधान आते रहते हैं, इसलिए एक सही तरीका होता है आप किसी की गाइडेंस में पढ़ लो। ऑफलाइन कोचिंग लेना ही ज़रूरी नहीं है। यदि आपके घर में आपको सेपरेट एक रूम है जहाँ पे आप आराम से पढ़ सकते हैं, आपके पास एक मोबाइल है, इंटरनेट की सुविधा है, तो आप ऑनलाइन क्लासेस के माध्यम से बेहतर प्रदर्शन कर सकते हैं। इनफैक्ट कोरोना काल में जो रिजल्ट्स आए हैं उनमें जो टॉपर्स हैं उनका ये कहना है कि हम ऑफलाइन कोचिंग में कभी गए नहीं, हमने तो ऑनलाइन कोचिंग के माध्यम से पढ़ा, ऑनलाइन टेस्ट लिखे और हम रैंक लगा गए।
पढ़ना तो आपको पड़ेगा, चाहे ऑफलाइन हो या ऑनलाइन हो, ध्यान रखिएगा। तो आप किसी भी कोचिंग से जुड़ सकते हैं और सबसे बेहतरीन विकल्प StudyIQ IAS Hindi का P2I बैच है, प्रीलिम्स टू Interview बैच है। इसमें आपकी पीटी से लेके Interview तक की पूरी प्रिपरेशन कराई जा रही है। बेसिकली सिस्टम समझ लो, दो साल तक ये क्लासेस ऐप पे पड़ी रहेंगी, आप कितनी भी बार इनको सुन सकते हैं। बेसिक से लेके एडवांस लेवल तक की मेहनत, पीटी से पहले रिवीजन क्लासेस, पीटी के टेस्ट सीरीज। यदि आप पीटी पास करते हैं तो दिल्ली में आपका रहना, खाना चार महीने तक, आपको अपनी गाइडेंस में पढ़ाना, ठीक है, आपके मेंस तक, ये सब StudyIQ IAS हिंदी की टीम करेगी। इसके साथ ही आपके साक्षात्कार में आपके साथ जुड़े रहना, आप मतलब फाइनली आपके फाइनल सिलेक्शन तक जुड़े रहना इस बैच का उद्देश्य होगा। यदि आप जुड़ना चाहते हैं तो 2024 के जो स्टूडेंट हैं उनके लिए डेडिकेटेड बैच 22 जुलाई से शुरू हो रहा है। ये जो 22 जुलाई आ रही है, आठ मतलब आठ दस दिन बाद, ध्यान रखिएगा। StudyIQ की ऐप या वेबसाइट पे जाना है या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया होगा, वहां जाके एडमिशन ले लेना है। एडमिशन लेने से पहले आपको कोड यूज करना है L D live, L D L I V E. इस एल डी लाइव कोड के साथ आपको ये पूरा का पूरा प्रीलिम्स टू Interview बैच जो कि सत्तर हजार रुपए का है, मात्र उनतीस हजार नौ सौ निन्यानवे में मिल जाएगा, मात्र उनतीस हजार नौ सौ निन्यानवे में, घर बैठे तैयारी। इसमें डेली आंसर राइटिंग भी इंक्लूड है। आपके आंसर चेक करने के लिए एक डेडिकेटेड टीम होती है जो आपका आंसर चेक करती है, लेकिन आपके अंदर भी हिम्मत, जुनून, उत्साह होना चाहिए, क्योंकि आंसर तो आपको ही लिख के भेजना है, हम तो क्वेश्चन दे देंगे, मॉडल आंसर दे देंगे, है ना, आपका आंसर चेक करके दे देंगे, ठीक है। हिस्ट्री ऑप्शनल पे किसी और दिन बनाऊंगी अंजलि, ठीक है। मैम संजीव वर्मा की बुक, संजीव वर्मा भी ठीक है, संजीव वर्मा भी पढ़ सकते हो, ठीक है। संजीव मतलब कोई भी एक बेसिक जिसमें सारे सारे बेसिक कंसेप्ट क्लियर हो जाए, ठीक है। संजीव वर्मा भी अच्छी बुक है, अगर वो पढ़ रहे हो तो आप बिल्कुल। एटलस लेना, हमें आपका आंसर दे ही चुकी हूँ। निरंजन रजक, मैं मेंस का एग्जाम फॉर्म नहीं भर, भरो भाई भरो, कोशिश करो, अब ऐसे कहने से काम थोड़ी ना चलेगा। सकर बोल रहे हैं जीएस चार का सिलेबस, मोस्ट प्रोबेबली इस संडे को हम क्लास लेंगे और संडे को मैं जीएस चार का पेपर भी सिलेबस, जो सिलेबस है उसको भी डिकोड कर दूंगी, ताकि सारे के सारा सिलेबस आपके सामने हो, फिर आपको ये कहने की जरूरत ना पड़े कौन सा सिलेबस कहाँ है, ठीक है। तो होप आपको आज की क्लास अच्छी लगी होगी। यदि क्लास अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, जितना शेयर कर सकते हैं उतना शेयर कीजिएगा। यदि क्लास अच्छी लगी तो कमेंट जरूर कीजिएगा। ये मैंने मिनिमम साधन बताए दोस्तों, ज्ञान बहुत है, किताबों का नॉलेज बहुत है, मैं यहाँ दसियों किताबें बता सकती थी, आपको भी लगता वाह क्या बात है, मैम को कितनी सारी किताबों के नाम याद है। मुझे अपना भोकाल नहीं बनाना यहाँ पे, फाइनली आप लोगों को बेसिक चीजें बतानी थी, बता दी, इससे ज्यादा करने की जरूरत नहीं है। हाँ, लेकिन जितना कर रहे हो इसको बारंबार करो, बारंबार, दस बार, बारह बार, पंद्रह बार, समझ रहे हो, एक किताब को दस दस बार पढ़ना है, ठीक है। तो मिलेंगे कल की क्लास में, तब तक के लिए।
जय हिंद, जय भारत, ऑल द बेस्ट.